दोस्तों, अगर पीईटी की परीक्षा अगर आपने दिया है तो जाहिर सी बात दोस्तों यहाँ पर स्कोर कार्ड जारी होने वाला है। दोस्तों यहाँ पर कोई फेल नहीं, पास नहीं होने वाला है, आपके स्कोर के बेस पे ही आपको फॉर्म भरने की परमिशन दी जाएगी। दोस्तों यहाँ पर लिखा गया पीईटी में पास होने के बावजूद भी इन उम्मीदवारों को नहीं दिया जाएगा lekhpal भर्ती में आवेदन का मौका। तो दोस्तों आपके लिए वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, चलिए देखते हैं आगे लिखा क्या है। अठहत्तर सात हज़ार आठ सौ बयासी पदों पर राजस्व lekhpal की भर्ती कराई जानी है। इसके लिए कमीशन की ओर से जल्द ही आधिकारिक नोटिफिकेशन जारी किए जाने की उम्मीद जताई जा रही है। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा यूपी में 24 अगस्त 2021 को पहली बार प्रारंभिक अर्हता परीक्षा पीईटी का आयोजन किया गया था। जानकारी के अनुसार इस पात्रता परीक्षा में सफल अभ्यर्थियों को ही अब आयोग के जरिए निकाली जाने वाली ग्रुप सी व डी लेवल की भर्ती में आवेदन करने का मौका दिया जाएगा। बता दें कि जल्द ही उत्तर प्रदेश में राजस्व lekhpal के लगभग सात हज़ार आठ सौ बयासी पदों पर भर्ती कराई जानी है। अनुमान है कि इस भर्ती में अक्टूबर माह में ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा। lekhpal भर्ती में जुड़ी किसी भी तहत की जानकारी के लिए आप यूपी ट्रिपल एस की वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। यूपी किन अभ्यर्थियों को नहीं मिलेगा आवेदन का मौका? UP subordinate service selection commission UP triple S C के जरिए आयोजित की जाने वाली राजस्व lekhpal भर्ती में उन उम्मीदवारों को आवेदन करने का मौका नहीं दिया जाएगा जिन पर आवेदन के समय किसी भी मामले में आपराधिक मुकदमा दर्ज होगा। साथ ही ऐसे कर्मचारी, सरकारी कर्मचारी जो कि किसी भी सरकारी संस्थान से अपनी सेवाएं दे रहे हैं और इस भर्ती में आवेदन करना चाहते हैं तो उनके पास संबंधित विभाग से एनओसी सर्टिफिकेट होना अनिवार्य हो गया, अन्यथा lekhpal भर्ती के लिए आवेदन नहीं कर, कर पाएंगे। हालांकि इस जानकारी को अभी पूर्ण रूप से सार्थक नहीं समझा गया है। दोस्तों ये थी नोटिफिकेशन, हमने कहा आप तक मैं शेयर कर दूं। ठीक है दोस्तों, I think ये वीडियो आपके लिए अच्छी होगी। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।